यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ भारत के प्रधान मंत्री नरींद्र मोधी ने पूरे एक महीने पहले ट्वीट कर 28 सेपल को एतिहासिक दिन बताया था बीजेपी जो इस वक्त भारत के ज्यादा तर हिस्से पर काविज है जिससे साल 2014 में जनता ने भारी बहुमत दे कर जुताया था उसी बीजेपी के गोशनपत्र में तमाग तरहें के दावे किये गए थी इभारत के हर एक गाउं तक बिजली पारी और सडके पहुचाए जाएंगे लेकिन केंद्र में मोदी सरकार को बने पूरे चार्ट साल हो गए है पीम ने ट्वीट करके साबाशी भी बटोरनी चाही बगर सचाई कुछ और ही है आपको यूपी के जहांसी के एक गाउं दिये चलते हैं जिसके तस्मीरे कुछ और ही बया करती है हम बात कर रहे हैं जहांसी जीरे के कटेरा ग्राम पच्चाई जहां पर आज भी गाउं के लोग बिजली पानी और सडकों से महरून है जबकि खुद पीए मोदी ने आज से एक महने पहले ट्वीट करके ये दावा किया था कि भारत की हरे एक गाउं तक परियाप्त बिजली पहुँच रही है ये देश के लाखों समुकों के चार बर्सों के अथक परिश्रम का परणाव है कि आज देश के उन अठारा हजार से जादा गाउं में भी बिजली पहुँच चुकी है जो अब भी अठारवी शताब्दी में उस अंधेरे में जीने के लिए मजबूर है लेकित जच्चाई खुद कटोरा ग्राम की बहलाएं सुना रही है जिन्हें आज तक उजवला योजना के तहत एक भी गैस सिलिंडर नहीं मिला है हुमारा साजीरा में रहते हैं कटे रहां पनचाज में ठीक यहां पे सत्तर साल हो गया आज अजाधी से अभी तक लाइट नहीं आया है और कई समस्था हैं मुल्भूथ समस्था हैं अफेक्श नहीं डला यहां पर और कोई सब्धा नहीं हैं कुई सुदा नहीं हिए का ना कोई स्कूल है या। बैंटर कोले है। नहीं है लोग की पैस्ति पह décinya है के हम लोगों के लेका सिक हुए और यहीं कुछ हैं देखको नहीं हैmm मतलब इतने से लुत की और प्छेक हम लोगों को दीज़ा नहींRC आज तक सब्सक्राइब रखके और हम लोगों की आई संसे पर धुम ग्याएं कटोरा गाउं में आलम ये है कि अंधेरे तले महिलाओं को चुले पर रोटिया सेखने पड़ी है बच्चों की पढ़ाई पर खासा असर पड़ रहा है और तूटी तूटी सडके भी बीजुपी के द्वारा करवाए गए विकास के सभी दावे फेल करती हुई नजर आ रही ह और जो भी से संदर्भ में खबरे अभी तक की टीम ने ग्राम प्रधान से बात कने चाही तो उन्होंने बाहर होने का हवाला देते हुए मिलने से इंकार कर दिया कि साजेरा गाउं जो है गाउं या मजरा जो भी है लगवक शेसो की आबादी है और अभी तक वहां पर विदूती करण नहीं किया गया है इस सम्मन्द में एक्सियन हाइडल जो महुरानीपुर के हैं उनसे बारता की गई है और उनके द्वारा कोई संतोष्जनिक जवाब मुझे नहीं दिया गया है इस सम्मन्द में उनसे इस पश्टी करण की प्राथ किया जा रहा है कि इन परिस्ति में उत गाउं को किसी योजना के अच्छादित नहीं किया गये इस सम्मन्द में राजिव गांधी ग्रामिड विदूती करण योजना और उसके पश्या डीडियो जी के वाई दोरों स्कीम में संचालित थी जिनमें इस तरह की सभी जो अधिवासित दस्तियां हैं उनको बिजली से कनेक्शन दिये जाने के प्रावना है पावर फॉर आल स्कीम जो है उसमें भी हर एक हाउसोल्ड को हमें बिजली से कनेक्ट करना है तो शीद्र ही इसको हम लोग जुसीने किसी जोजना में आच्छा दिक करेंगे और गाउं का उदूती करेंगे ऐसे में जनता केवल एक ही सवाल पूछती है कि विकास केवल बीजित है शब्दों में ही है क्योंकि जमीने स्थर पर बीज फेल होती हुए नजर आ रही है आज हम ख़ले हैं छांसी जिले की ग्राम पंचायत कटेरा में कटेरा के अंतरगत एक ऐसा गाउं जिसमें आजादी के कई बरसों बाद भी आज भी पानी और बिजली के लिए तरस रहे हैं गाउवासी देश के प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी और उत्तर प्रदेश के मुखिया योगी आदितिनात सबका साथ सबका विकास की बात करते हैं लेकिन यहाँ का गाउं आज भी विकास के नाम पर पिछड़ा हुआ है। प्राम बासियों से बात करते हैं कि क्या है उनकी समस्याइं आपको दिखाते हैं आपको क्या समस्या यहां पर क्या आपको परिशानी आ रही है हमें जो पतो पाइजाब है कि हमों पिधानमंती को है हमाई गाओं को हमाई काओं को पिधानमंती को है तो हम उन पिधानमंती जी लोग ने ओपर तक कही फर्यार लगाई लगाई है। आपने देखा किस तरह से ग्राम बासियों का आतरोस निकला हुआ है कि आजादी को कई बर्स हो गाई लेकिन आज भी ग्राम बासी अपने आपको गुलामी की जंजीरों में जकड़ा हुआ महसूस करते हैं ना बिजली है ना पानी है ना रोड है ना नाली है ऐसे में ये गाउवासी कैसे गुजर बसर करते हैं ये यही लोग जानते हैं खबरे अभी तक के लिए छांसी से अभिशेक तिवारी करते हैं श्राम में